गाइज इस ट्यूटोरियल में हम लोग Signed Magnitude Representation देखेंगे किसी भी नंबर का, ठीक है। सो, सबसे पहले देखते हैं कि कैसे हम लोग Signed Magnitude कैसे हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं उसको देखते हैं, then हम लोग एग्जांपल देखेंगे। ओके, सो यहाँ आपको एक दिखाई दे रहा होगा, ये समझ लीजिए कि फॉर्मूला है इसका, ठीक है, कैसे Signed Magnitude हम लोग कैसे रिप्रेजेंट करते हैं उसका फॉर्मूला। देखिए यहाँ ये जो आपको दिखाई दे रहा है ये पूरा, ठीक है, ये साइंड कहलाता है, ये साइन बिट कहलाता है, ठीक है। साइन बिट का मतलब, साइन बिट का मतलब कोई भी साइन, साइन, साइन क्या हो सकता है, साइन हो सकता है पॉजिटिव या फिर नेगेटिव, ठीक है, इसको हम लोग साइन कहते हैं। ये वन बिट जो होता है इसका left most left significant bit जो होता है उसको हम लोग कहते हैं साइन बिट, ठीक है, सबसे ले, सबसे लेफ्ट में जिसको हम लोग साइन बिट कहते हैं। ये रिप्रेजेंट करेगा क्या कि ये जो नंबर है, ये जो नंबर है, ये जो भी नंबर होगा, ये नंबर पॉजिटिव में होगा या फिर नेगेटिव में होगा, उसको रिप्रेजेंट करेगा ये जो साइन बिट होता है वो, ठीक है, ये वन बिट होता है। और बाकी के जो होते हैं इसे हम लोग मैग्नीट्यूड कहते हैं, N bit magnitude. Okay, so ये कुल मिलाकर कितना हो जाएगा, कुल मिलाकर आपका हो जाएगा एन प्लस वन बिट का, ठीक है, एन प्लस वन बिट का, ठीक है। अभी हम लोग क्या करते हैं कि एग्जाम्पल देखते हैं जिससे कि हमें ये और अच्छे तरीके से समझ में आएगा, क्योंकि बहुत अच्छे तरीके से हमें समझ में नहीं आया, ठीक है। तो हम लोग क्या करते हैं कि एक एट बिट का रजिस्टर लेते हैं, समझ लीजिए कि ये रजिस्टर का साइज़ कितना है, एट बिट है, तो हम लोगों ने यहाँ एट बॉक्स बनाया, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ बॉक्स बनाया हुआ है। और मान लीजिए कि इसमें हम लोग एट हमारा नंबर है, ठीक है, एट नंबर है हमारे पास, ठीक है। इस एट को हमें Signed Magnitude में रिप्रेजेंट करना है, ये पॉजिटिव नंबर है, प्लस या प्लस लिखा हुआ है, ठीक है। सो हम लोग कैसे करेंगे इसको, हम लोग कैसे Signed Magnitude में रिप्रेजेंट करेंगे इसको हम लोग अभी देखने वाला है, ठीक है। आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा कि मैंने आपको may be fixed point representation के वीडियो में बताया होगा कि हम लोग ज़ीरो को क्या कहते हैं, ज़ीरो मतलब पॉजिटिव। अगर साइन बिट आपका ज़ीरो है, यहाँ अगर ज़ीरो है तो आपका ये पॉजिटिव नंबर है, अगर और अगर साइन बिट आपका वन है तो ये हम लोग कहेंगे कि ये नेगेटिव है, ठीक है। ये पॉजिटिव की जगह मल्टीप्लिकेशन दिखाई दे रहा है मुझे, अच्छा कोई बात नहीं, ये पॉजिटिव है, ठीक है, और ये नेगेटिव है। ओके, सो हमारे पास क्या है, पॉजिटिव नंबर है, तो इसको कैसे हम लोग Signed Magnitude में रिप्रेजेंट करेंगे वो अभी हम लोग देख रहे हैं। तो हम लोग क्या करते हैं कि देखिए बाइनरी ऑफ नंबर, सबसे पहले आपको क्या करना है कि इसका, इसके इक्विवेलेंट आपको बाइनरी निकालना है इसका, क्योंकि पूरा एट बिट का है तो एट बिट का बाइनरी आपको निकालना है। सिंपली एट बिट का बाइनरी निकालना है मतलब सिंपली आपको सबसे पहले बाइनरी निकालना है, जैसे कि बाइनरी में निकाल रहा हूँ इसका वन ज़ीरो ज़ीरो और हो जाएगा इसका ज़ीरो। ओके, तो ये इसका बाइनरी हो गया, बट ये फोर बिट में, ये एक बिट, दो बिट, तीन बिट, चार बिट के फोर बिट में दिखाई दे रहा है, लेकिन ये एट बिट में होना चाहिए। तो एट बिट के लिए हम लोग क्या करते हैं, यहाँ फोर ज़ीरो डाल देते हैं, ठीक है, एक ओवर ज़ीरो आ जाए बस, हाँ ये ज़ीरो है, ठीक है। फोर ज़ीरो डाल दिया हम लोगों ने तो ये one two three four five six seven eight, eight bit का बन गया, ठीक है। तो इसमें से हम लोग क्या करते हैं कि हम लोग ये जो आपका बाइनरी है, ठीक है, इधर से हम लोग लिखना शुरू करते हैं, इधर से लिखना शुरू करते हैं मीन्स यहाँ से आपको ये फिल करना है, ठीक है, ज़ीरो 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 और वन। बाकी का जो ये बॉक्स इधर बचता है इसमें आप सभी में ज़ीरो ज़ीरो फिल कीजिए, ज़ीरो ज़ीरो और ज़ीरो, यहाँ तक, बस यहीं तक करना है। ये जो आपका रहता है इसको हम लोग क्या कहते हैं कि ये जो है वह साइन बिट है। ये क्या कर रिप्रेजेंट करती है, रिप्रेजेंट करेगा कि आपका ये जो नंबर है, यानी कि ये जो बाइनरी में आपने लिखा हुआ है इसका एक्चुअल नंबर क्या है, डेसिमल में एट है, तो ये जो नंबर है ये पॉजिटिव है या फिर नेगेटिव है। चूँकि ये पॉजिटिव है तो हम लोग जानते हैं कि पॉजिटिव को हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं किससे, ज़ीरो से, तो यहाँ आपको ज़ीरो लिखना है, ठीक है। तो ये एट बिट का हो गया इंक्लूडिंग साइन बिट इसको कहते हैं, ठीक है, एट बिट का है बट इंक्लूडिंग साइन बिट है। तो इस तरीके से आप पॉजिटिव एट को यानी कि प्लस एट को इस तरीके से आप रिप्रेजेंट करते हैं साइंग Signed Magnitude Signed Magnitude में। ओके, मान लीजिए कि एक और एग्जांपल लेते हैं, जैसे कि आपका माइनस एट है, ठीक है, माइनस एट ले लेते हैं कि हमें बाइनरी बार बार निकालना पड़े। ये इसका बाइनरी है, एट का बाइनरी तो वही होगा। अभी माइनस माइनस और प्लस भूल जाइए, नेगेटिव पॉजिटिव भूल जाइए, सिर्फ एट याद रखिए। एट का बाइनरी तो ये होगा, तो हम लोग इसको यहाँ से फिल कर लेते हैं, zero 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 one zero zero zero. जैसे कि मैंने कहा कि इसको आपको फिल नहीं करना, अभी इसको फिल करेंगे, ये साइन बिट है, ये ये फिल होगा इसके साइन के अनुसार, इसमें क्या नेगेटिव है या पॉजिटिव है इसके अनुसार यहाँ ये फिल होगा, ठीक है। तो इसमें माइनस है, हम लोग जानते हैं कि माइनस हम लोग वन से रिप्रेजेंट करते हैं, तो यहाँ आपको लिखना है वन, तो ये आपका हो गया माइनस एट, माइनस एट का साइन Signed Magnitude Representation, ठीक है। अभी देखिए हम लोगों ने क्या किया कि हम लोगों को क्वेश्चन में ये दे दिया गया है कि प्लस एट और माइनस एट का Signed Magnitude Representation आपको करना है एट बिट रजिस्टर में या फिर एट बिट में, एट बिट्स में, ऐसा करके कुछ क्वेश्चन आ जाएगा, ठीक है। आपको इस तरीके से करेंगे। लेकिन कभी-कभी क्या होता है एग्जाम्स में कि आपको ये दे दिया जाएगा और आपको कहा जाएगा कि ये इसका आपको नंबर निकालना है, डेसिमल नंबर या फिर जो भी नंबर कहा जाएगा उस वो नंबर आपको निकालना है, ठीक है। कुछ क्वेश्चन कुछ इसी तरीके से होता है कि या तो आपको ये दे दिया जाएगा और ये निकालने के लिए कहा जाएगा, या फिर आपको ये दे दिया जाएगा और ये निकालने के लिए कहा जाएगा। अगर आपको मान लीजिए कि इसी को हम लोग देख लेते हैं यहाँ, ठीक है, यहाँ देख लेते हैं, जैसे कि ये एट बिट का मान लीजिए zero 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 one zero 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 ये है, ठीक है। तो आपको बता दिया जाएगा कि ये जो है नंबर, ये बाइनरी नंबर नहीं है, बल्कि ये Signed Magnitude में ये रिप्रेजेंटेड किया गया, ठीक है। ये Signed Magnitude है, बाइनरी है बट Signed Magnitude में है, ठीक है। सो आपको इसका नंबर पता लगाना है कि नंबर कितना है, कौन सा है, इसका नंबर क्या होगा। तो आपको सिंपली इतना करना है कि सबसे पहले तो आपको इसको हटा देना है, इसको आपको बाइकआउट कर देना है कि हाँ ये ये क्या करेगा, ये मेरा क्या करेगा, ये मेरा सबसे लेफ्ट बिट है, सबसे मोस्ट लेफ्ट बिट है, तो ये क्या करेगा, ये साइन बिट है, ये रिप्रेजेंट करेगा जो भी नंबर हमारा आएगा उस नंबर का साइन रिप्रेजेंट करेगा। उस इस नंबर से हम लोग क्या पता करेंगे कि हमारा जो नंबर है उसका साइन क्या है। ओके, तो इसको हम लोग एलिमिनेट कर देते हैं इससे, और बाकी के जो ये नंबर हैं, ये जो नंबर बाकी के नंबर हैं, इन सभी को हम लोग कन्वर्ट करते हैं डेसिमल में, ठीक है। डेसिमल जब कन्वर्ट करेंगे तो आपको मिलेगा एट, और चूंकि यहाँ जीरो है तो हम लोग जानते हैं कि जीरो को हम लोग क्या करते हैं, प्लस लिखते हैं, तो ये हो गया प्लस, ठीक है। इस तरीके से आपको इसको बनाने का है। अभी माइनस एट वाले इसकी, इसकी ये जो दिया गया है इसकी बात करते हैं। मान लीजिए कि ये आपको दे, लिख दिया, दे दिया जाए। देखिए प्रॉब्लम कहाँ होती है मैं आपको बताता हूँ। Zero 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 one zero zero zero, ठीक है। ये आपको दे दिया जाए और आपको कहा जाए कि इसका नंबर निकालना है, या फिर इस तरीके इसी तरीके का कुछ क्वेश्चन होता है, ये दे दिया जाता है और आपको कहा जाता है कि नंबर निकालिए, फिर इस तरीके का कुछ क्वेश्चन होता है, ठीक है। सो बच्चे क्या करते हैं अक्सर वो डायरेक्ट ये समझ लेते हैं कि ये पूरा का पूरा बाइनरी और इसको डेसिमल में कन्वर्ट करना शुरू कर देते हैं। ओके, सो गड़बड़ हो जाता है, बिकॉज ये इसका आपको ये जो लास्ट, ये जो लेफ्ट मोस्ट है, ये रिप्रेजेंट कर रहा है इसके साइन को, इसको आपको बाइनरी में कन्वर्ट नहीं करना। अगर आप इस पूरे को बाइनरी, बाइनरी टू डेसिमल अगर कन्वर्ट करेंगे तो आपको एक अलग नंबर मिलेगा, लेकिन आप इसको अगर ये आपको दिया गया है Signed Magnitude में, ठीक है, इसको आपको कन्वर्ट करना है, तो आप इसको एलिमिनेट करते हैं इस वन को, और सिर्फ इस चीज़ को आपको कन्वर्ट करना है, इस बाइनरी को कन्वर्ट करना है डेसिमल में, तो यहाँ से आपको एट मिल जाता है। और ये जो आपने एलिमिनेट किया मोस्ट लेफ्ट बिट को, ये क्या, क्या है, वन है, वन है, इसीलिए ये क्या है, नेगेटिव में, तो ये माइनस एट आपका हो गया, ठीक है। इस इन सब चीज़ों का आपको ध्यान में रखना है जब भी आप Signed Magnitude Representation के साथ काम कर रहे हैं तो, ठीक है। ओके देन बस इतना ही है, और भी हम लोग कुछ प्रैक्टिकल देखेंगे आगे आने वाले वीडियो में। सभी का पहले हम लोग इस तरीके से देख लेते हैं। अभी तो वंस कॉम्प्लीमेंट बचा हुआ है, signed ones complement, signed twos complement, उस सबको देख लेते हैं। उसके बाद एक एग्जाम्पल मैं आपको अच्छे तरीके से दिखा दूंगा, ठीक है। Okay then thanks for watching.